जो वीडियो है ना मेरे भाई लोग, बहुत ही शानदार होने वाला है, क्योंकि आज जो वर्कआउट मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ ना Workout plan, वो ऐसे बंदों के लिए जो जिनकी एज 30, 35 या 40 साल की हो गई हो, तो उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि अगर वो, वो उनको वेट गेन करना हो तो वो कौन सा वर्कआउट करे, उन्हें वेट लॉस करना हो तो कौन सा वर्कआउट करे, या बॉडी बनानी हो तो उनको कौन सा वर्कआउट करे। तो ये तीनों चीज़ों के सॉल्यूशन मैं एक वर्कआउट के अंदर लाया हूँ। तो प्लीज़ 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 वीडियो को पूरा के पूरा देखना। वीडियो को पूरा देखोगे तो पूरी नॉलेज तुम लोगों को मिलेगी और कुछ और जानकारी मिलेगी जो तुमको अभी तक पता नहीं थी। तो ये एक नॉर्मल Workout plan ही है एक तरीके से देखा जाए, लेकिन थोड़े बहुत मैंने चेंजेस इसके अंदर करे हुए हैं। तो नंबर वन पे जो मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये वर्कआउट जो है ना पुश पुल लेग होने वाला है। अब आप लोग बोलोगे पुश पुल लेग तो भाई हमें पता ही है, तो इसमें नया क्या है? तो पुश पुल लेग में मैंने क्या करा है आप लोगों के लिए, जिस दिन पुश वर्कआउट होगा, जिस दिन आपका चेस्ट प्रेस होगा, शोल्डर प्रेस हो गया और पुश डाउन होगा, उस दिन आप रेपिटेशन हाई लोगे, 15 से 20 रेपिटेशन लोगे, और केवल जैसे चेस्ट है तो चेस्ट के 3 ही वेरिएशन कर सकते हो। वो आप पे डिपेंड करता है कि आपको क्या सही लगता है, आपका कौन सा, अ, जो चेस्ट का पार्ट है वीक है उसको ज़्यादा कर सकते हो। जैसे किसी किसी का अपर चेस्ट नहीं रहता तो अपर चेस्ट के एक सेट लगा सकते हो, फ्लैट के लगा सकते हो, एक फ्लाई का लगा सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है। लेकिन रेप रेंज आपका 15 से 20 ही होना चाहिए। साथ ही शोल्डर, शोल्डर में शोल्डर प्रेस होगा, लेटरल रेजेस होगा, या आप श्रग्स ले सकते हो, कोई कोई बैक में श्रग्स लेता है तो आप इस टाइम भी ले सकते हो उसको। और पुश डाउन में, अ, ट्राइसेप में पुश डाउन या रिवर्स पुश डाउन भी ले सकते हो। तो ये वर्कआउट हो गया पुश वर्कआउट। अब पुल वर्कआउट में आप लोगों को लैट पुल डाउन लेना ही लेना है। अगर पुलअप्स आप लेना ही चाहते हो, अगर आपके अंदर बैक के अंदर अगर किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं है, जबकि 35 और 40 और 45 साल के टाइम में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आने लगता है उस टाइम में बैक में, तो मैं थोड़ा सा नहीं करता हूँ, बंदों को रिकमेंड नहीं करता हूँ बैंड ओवर और डेडलिफ्ट के लिए, और मैं खुद भी नहीं करता हूँ। तो आप ये कर सकते हो कि पुलअप्स करो, बैंड ओवर करो, और हाइपर एक्सटेंशन है आप उसको कर सकते हो इजी तरीके से। 3 से 4 वर्कआउट करो इसके अंदर। फिर और इसके बाद में आ गया आपका बाइसेप। बाइसेप में 2 से 3 वर्कआउट करो। ओल्ड स्कूल की तरफ बिल्कुल भी मत जाना कि बहुत ज़्यादा आप हैवी लगा रहे हो। मैंने पहले भी बताया आपको कि रेप रेंज 15 से 20 ही रखनी है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं रखनी है। और तीसरे दिन आएगा आपका लेग वर्कआउट। लेग वर्कआउट वाले दिन अगर आपको लेग बैक में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप सब वर्कआउट कर सकते हो। हैवी वर्कआउट पे मैं थोड़ा सा कम फोकस रखा हूँ इस एज के अंदर, क्योंकि क्या है कि फिर वही प्रॉब्लम आती है कि अगर एक बार इंजरी हो गई ना मेरे भाई तो फिर प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। तो पुश पुल लेग आपको ये करना है। और हर, अ, वर्कआउट के कंप्लीट होने के बाद आपको एप्स के, अ, वर्कआउट कर सकते हो, 2 या 3 सेट लगा सकते हो। और जिसको भी वेट लॉस करना है तो वो वर्कआउट कंप्लीट पूरा करने के बाद में 10 से 15 मिनट आपको कार्डियो करना है। और जिसको वेट गेन करना है वो कार्डियो मत करे, और जिसको बॉडी बनानी है वो 5 मिनट नॉर्मल कर सकता है, वो उसकी मर्जी है। रही अब इसमें वेट लॉस और वेट की कहाँ बात आती है कि भैया बॉडी बनने वाली, तो भाई जो भी आपका वर्कआउट होगा उसके बाद आपको प्रॉपर डाइट लेनी पड़ेगी, तभी आपकी जो भी चीज़ आपको जो अचीव करनी है ना वो कंप्लीट कर पाओगे। जैसे अगर वेट लॉस करना है तो नॉर्मल डाइट आपको आपकी कैलोरी इंटेक से कमी रखनी पड़ेगी, और वेट गेन करना है तो कैलोरी सरप्लस में रखनी पड़ेगी, बॉडी बनाना तो आपको प्रोटीन हाई रखना पड़ेगा। तो ये टोटल डिपेंड करता है आपकी डाइट के ऊपर। ऐसा नहीं होता कि आप वर्कआउट अलग-अलग तरीके, वर्कआउट सेम ही होता है। वर्कआउट में जितना आप लोग एफर्ट लगाते हैं ना, उतना अगर आप डाइट के अंदर अगर एफर्ट लगाने लग जाओ ना, तो आपकी बॉडी नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाएगी मेरे भाई लोग। तो ये एक मैंने वर्कआउट पैटर्न आप लोगों के लिए बनाया है, पुश पुल लेग। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसको लिख के दे दूँगा आपको पूरा, है ना। थोड़ा सा जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ क्योंकि भाई वीडियो देखते नहीं है लोग। तो पुश पुल लेग, और पुश पुल लेग के बाद में एक और चीज़ बताना भूल गया आपको कि आपको रखना है रेस्ट। हर तीन दिन के वर्कआउट के बाद में एक दिन का रेस्ट आपका होना ही होना चाहिए, क्योंकि बॉडी आपकी थोड़ी रिकवरी प्रोसेस स्लो कर रही है, तो इसीलिए मैं तीन दिन के वर्कआउट में एक दिन रेस्ट। तो इस तरीके के वर्कआउट को आप हर चीज़ अचीव कर सकते हो, चाहे वेट लॉस करना हो, चाहे वेट गेन करना हो, चाहे आपको मसल बिल्ड करनी हो। तो एक नॉर्मल पैटर्न को फॉलो करो और हैवी रेपिटेशन तक जाओ पंद्रह से बीस, और ऐसा नहीं कि बहुत ही लाइट ले रहे हो, एक मॉडरेट वेट लो। वेट मैंने बढ़ाने के लिए इसलिए नहीं बोलता हूँ कि बहुत बंदे क्या होते हैं कि बहुत ज़्यादा लगाते हैं और दो तीन ही रेपिटेशन निकालते हैं। तो दो तीन रेपिटेशन का मीनिंग ये हो जाता है कि आप वेट लिफ्टिंग वाले प्रोसेस में जाने की कोशिश कर रहे हो, है ना, वो जो हम लोग ओल्ड स्कूल में करते आ रहे थे। तो पंद्रह से बीस रेप रेंज लेना चालू करो और अच्छा मसल को ब्रेक करो, ताकि लगना चाहिए दूसरे दिन कि आपने वर्कआउट किया है। तो नॉर्मल वाले दिन ही मैं आपको बता रहा हूँ कि पुश पुल लेग और rest, push pull leg rest workout complete करो और आप देखना भाई रिजल्ट आपको दो से तीन चार महीने में आपको दिख जाएगा। और फिर कमेंट करके ज़रूर आप इस वीडियो के अंदर बोलोगे कि सर रिजल्ट तो मिल रहा है मेरे भाई। तो इस तरीके की वीडियो भाई मेरे चैनल पे ही केवल मिलते हैं, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी और वीडियो में। तो डाइट पे बहुत ज़्यादा फोकस रखो, वर्कआउट से ज़्यादा, जैसे मैंने बोला ना आपको वर्कआउट पे फोकस रखो, लेकिन रेस्ट और रिकवरी पे सबसे ज़्यादा और डाइट पे फोकस ज़्यादा रखो। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय भाई लोग।